नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। ये हमारा खास प्रोग्राम है न्यूज़ रूम, जिसमें हम आपको बताने जा रहे हैं उत्तर कोरिया के एक बहुत बड़े होने वाले एक विस्फोटक कदम के बारे में। उत्तर कोरिया अब आत्मघाती हमला करने वाला ड्रोन का निर्माण करने जा रहा है। उत्तर कोरिया ने लक्ष्य पर सटीक प्रहार करने के मकसद से डिजाइन किए गए विस्फोटक ड्रोन को टेस्ट किया है। समाचार एजेंसी ने शुक्रवार को उत्तर के राज्य मीडिया की एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए ये सारी बातें बताई और दावा किया कि उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन ने आत्मघाती हमलावर ड्रोन के प्रदर्शन परीक्षण का टेस्ट किया है। जल्द ही बड़े पैमाने पर बड़े पैमाने पर उत्पादन की भी आवश्यकता पर जोर दिया जा रहा है। केसीएन का हवाला देते हुए उत्तर कोरिया ने बताया कि आत्मघाती हमलावर ड्रोन का इस्तेमाल अलग-अलग स्ट्राइकिंग रेंज में किया जाएगा ताकि जमीन और समुद्र जो दुश्मन है उसको किसी भी लक्ष्य पर सटीक हमला किया जा सके, चाहे वह समुद्र मार्ग से आ रहा हो या फिर जमीनी मार्ग से, इसका निशाना बहुत ज्यादा सटीक रहेगा। अब आपको बताते हैं कि ड्रोन हमले में किसको निशाना बनाया जा सकता है। इसके चित्रों में ऐसा प्रतीत हो रहा है कि ड्रोन से बीएमडब्ल्यू सेडान और टैंकों के पुराने मॉडल को निशाना बनाया जा सकता है। किम ने हथियारों को विकसित करने की प्रक्रिया को संतोष व्यक्त किया है और जल्द ही जल्द श्रृंखला उत्पादन प्रणाली बनाने और बड़े पैमाने पर उत्पादन करने की आवश्यकता पर बहुत ज़्यादा बल दिया गया है। यानी कि किम अपनी सेना को और भी ज़्यादा इस ड्रोन के माध्यम से मजबूत करने वाले हैं। इसके अलावा अब आपको बता दें कि उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरिया पर बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं और उसी के चलते इस ड्रोन का जो निर्माण कार्य है बहुत ज्यादा तेजी पर आ गया है। किम ने बताया है कि कैसे ड्रोन आधुनिक युद्ध में महत्वपूर्ण होते जा रहे हैं। केसीएन ने किम के शब्दों को दोहराते हुए कहा है कि कई सैन्य गतिविधियों के लिए ड्रोन कम लागत पर बनाना आसान है। उत्तर कोरिया ने दक्षिण कोरिया पर पिछले महीने उत्तर कोरिया विरोधी पर्चे गिराने के कई गंभीर आरोप और ड्रोन भेजने के आरोप भी लगाए थे और धमकी दी थी कि अगर दोबारा ऐसा किया गया तो वह बलपूर्वक जवाब देगा। दक्षिण कोरिया की सेना ने इस बात की पुष्टि करने से इनकार कर दिया है कि उत्तर कोरिया के ये दावे सही हैं या गलत हैं।
अगस्त में भी इसी तरह के ड्रोन का टेस्ट किया गया था। थोड़ा सा उसके बारे में भी बात कर लेते हैं कि कोरिया की वर्कर्स पार्टी ने हाल ही में परिचालन योजना के साथ मानव रहित सैन्य हार्डवेयर प्रणाली को पूरी तरह से संयोजित करने की लाइन को महत्व दिया है। किम ने कहा है कि जितना जल्दी हो सके एक धारावाहिक उत्पादन प्रणाली की आवश्यकता को रेखांकित किया जाए। उत्तर कोरिया ने पहली बार अगस्त में आत्मघाती हमलावर ड्रोन टेस्ट के प्रदर्शन का परीक्षण का खुलकर समर्थन किया था और इसका खुलासा भी किया था कि उन्होंने ऐसा किया है, जिसकी निगरानी भी किम ने मौके पर जाकर की थी। तो इस तरह की कुछ उत्तर कोरिया से रिपोर्ट आ रही है। आपका इस पे कैसा मानना है, आपका इस पे किस तरह का कमेंट है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।